Drishti IAS के Daily Current News प्रोग्राम में आपका स्वागत है। Daily Current News में चर्चा का विषय है आईयूसीएन की नवीनतम रेड लिस्ट जारी। हाल ही में फ्रांस के मार्सील में world conservation congress में आईयूसीएन यानी International Union for Conservation of Nature द्वारा नवीनतम रेड लिस्ट जारी की गई। नई लिस्ट के अनुसार जानवरों की 900 से अधिक प्रजातियां आधिकारिक रूप से विलुप्त हो चुकी हैं। वहीं करीब 30 प्रतिशत प्रजातियां विलुप्त होने के कगार पर है। लगभग 80 प्रजातियां विलुप्त, 8,404 क्रिटिकली एंडेंजर्ड, 14,647 एंडेंजर्ड, 15,492 वल्नरेबल और 8,127 नियर थ्रेटन्ड सूची में शामिल हैं। दुनिया की सबसे बड़ी जीवित छिपकली कोमोडो ड्रैगन अब वल्नरेबल यानी वीयू सूची में एंडेंजर्ड में शामिल हो गई है। यह प्रजाति इंडोनेशिया की स्थानिक प्रजाति है और केवल कोमोडो नेशनल पार्क, जो कि विश्व विरासत सूची में शामिल तथा निकटवर्ती क्षेत्रों में देखी जाती है। व्यावसायिक रूप से इस्तेमाल होने वाली टूना मछली की सात प्रजातियों में से चार में सुधार दर्ज किया गया है। atlantic bluefin tuna endangered से लीस्ट कंसर्न की श्रेणी में, वहीं southern bluefin tuna critically endangered से एंडेंजर्ड की कैटेगरी में आ गई हैं। अल्बाकोर और येलोफिन टूनास नियर थ्रेटन्ड से लीस्ट थ्रेटन्ड श्रेणी में आ गई हैं, जबकि पैसिफिक ब्लूफिन टूना वल्नरेबल से नियर थ्रेटन्ड की श्रेणी में आ गई हैं। टूना मछली की अन्य प्रजातियों में बिगी टूना वल्नरेबल और स्किप जैक टूना को लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में ही रखा गया है। नवीनतम आईयूसीएन सूची के अनुसार विश्व की शार्क और रे प्रजातियों में से सैंतीस प्रतिशत विलुप्ति की कगार पर हैं। थ्रेटन्ड प्रजातियों में से इकतीस प्रतिशत उनके आवास में कमी और क्षरण से तथा दस प्रतिशत जलवायु परिवर्तन से प्रभावित हुई हैं। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.